नमस्कार, जय हिंद मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल भीमा चित्रा पर। मैं भीम प्रजापति स्वागत करता हूं हर भाई हर बहन का आपके अपने study platform Bheema Chitra YouTube channel पर। तो चलिए आज का सेशन शुरू कर लेते हैं, कुछ नया सीख लेते हैं। आज आपका राष्ट्रीय प्रतीक का टॉपिक है about इंडिया के अंतर्गत कि इंडिया में क्या है, कैसा है, इन सभी से आपके gk में क्वेश्चन पूछा जाता है। हम आपके लिए दो सेशन चला रहे हैं, एक यूपी स्पेशल gk खजाना, एक आपका है about india gk खजाना। तो ये आपका about india के बारे में है, क्या है राष्ट्रीय प्रतीक के बारे में आज टॉपिक है, बहुत ही स्पेशल टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। राष्ट्र चिन्ह अशोक के सारनाथ जो स्तंभ की अनुकृति है, ये भैया कहाँ है? तो ये जो राज चिन्ह के निचले हिस्से में चार छोटे जानवर घोड़े, सांड और दृश्यान का शेर है, ये हाथी अदृश्य है, ठीक है। और आपका सबसे बड़ी चीज़ है कि राज चिन्ह जो भारत सरकार द्वारा 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था और यहीं से लिया गया था। अशोक के जो सारनाथ का स्तंभ था यहीं से अनुकृत किया गया है, यहीं से लिया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। सबसे इसमें जो मेन पॉइंट वाली बात है ये है कि आपका 26 जनवरी 1950 को rastriya chinh अपनाया गया था। आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है कि भारत में rastriya chinh कब अपनाया गया, तो ये आपको बताने वाली बात है कि ये आपको भैया 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। चलिए आगे देखते हैं। राज चिन्ह के नीचे जो खुदा हुआ सूत्र सत्यमेव जयते या मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ठीक है। जो आपका राज चिन्ह के नीचे खुदा हुआ सूत्र है वो सूत्र क्या है? सत्यमेव जयते, और ये कहाँ से लिया गया है? मुंडकोप उपनिषद से लिया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे देखते हैं राष्ट्रीय गान के बारे में। अपना राष्ट्रीय गान क्या है? तो राष्ट्रीय गान जनगण मन पहली बार जो है 27 दिसंबर 1911 को गाया गया था और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। ये जितने भी क्वेश्चन हैं आपके लिए खुद आप पढ़ने के बाद खुद समझ पाएंगे, कोई कहने की ज़रूरत नहीं है कि कितने इम्पॉर्टेंट हैं। चलिए आगे देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि यह जो है भारतीय संविधान द्वारा 24 जनवरी 1950 ईस्वी को अपनाया गया था। क्या? आपका अपना राष्ट्रीय गीत, ठीक है, जनगण मन अधिनायक जय हे, और इसका जो अंग्रेजी प्रतिपादन था वो टैगोर जी द्वारा किया गया था। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट आपका है कि इनकी रचना जो है रविन्द्रनाथ टैगोर ने बंगाली में की थी और राष्ट्रीय गान इसका हिंदी संस्करण पूरे जो गीत में 5 पद हैं, इसका पहला राष्ट्रीय गान का पूर्ण संस्करण है। चलिए आगे देखते हैं और भी इस चीज़ के बारे में जानते हैं। राष्ट्रीय गान के जो पूर्ण संस्करण की अवधि है, मतलब कितने समय में गाई जा सकती है, वो आपका 52 सेकंड। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है यूपी टेट में। चलिए आगे देखते हैं, वनडे एग्जाम में भी पूछा गया है। आगे देखते हैं राष्ट्रीय गीत। तो भैया राष्ट्रीय गीत भी जान लेते हैं और किसने लिखा है और ये क्या है।
शायद कुछ भाई भूल गए होंगे, बट ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप भारत के हैं इन सब चीज़ को तो आपको पता ही होना चाहिए और आपको पता रहता भी है। चलिए, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम जो आपका है ये बंकिम चंद्र चटर्जी जी द्वारा लिखी गई पुस्तक आनंद मठ से लिया गया है। ठीक है, आनंद मठ किसकी पुस्तक, ये बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक आपसे पूछा गया है, तो ये आपके बंकिम चंद्र चटर्जी की है। और इसमें एक गीत लिखा गया था कि वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम, ऐसे है पूरा, बहुत ही सुंदर लगता है, कितना मनोहर दृश्य हो जाता है जहाँ ये गीत गाई जाती है। तो बंकिम जी ने लिखा है और वहीं से ये लिया गया है और इसे राष्ट्रीय गीत का दर्जा दिया गया। ये पहली बार जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन 1896 में गाया गया था। ठीक है, 1896 में, ये डेट्स आप याद रखिएगा। और इसका अंग्रेजी प्रतिपादन श्री अरविंदो द्वारा किया गया था। ठीक है, अंग्रेजी में। चलिए आगे देखते हैं राष्ट्रीय दिग्दर्शिका कैलेंडर क्या है। तो भैया ये राष्ट्रीय दिग्दर्शिका जो कैलेंडर है शक संवत पर आधारित है और इसे 22 मार्च 1957 को अपनाया गया था। कब अपनाया गया था? 22 मार्च 1957 को। और आपका एक चीज़ और है कि चैत्र इस कैलेंडर का जो है पहला महीना होता है और सामान्यतः होता क्या है कि 1 चैत्र 22 मार्च को होता है और आपका लीप वर्ष जो होता है ये 21 मार्च को होता है। राष्ट्रीय कैलेंडर में भी 365 से 366 दिन होते हैं। इन सब की जो है जानकारी आपको मिल रही है, बस आपको करना क्या है कि वीडियो के अंत तक बने रहने की ज़रूरत है। चलिए, चैत्र सामान्य रूप से 30 दिनों का तथा लीप वर्ष 31 दिनों का होता है। और सबसे बड़ी चीज़ है कि राष्ट्रीय ध्वज का जो डिज़ाइन है वो 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया था। जो ये डिज़ाइन बनकर रेडी हुआ था तो इसे मान लिया गया था कि हाँ ये डिज़ाइन परफेक्ट है, अब इसमें कुछ करना नहीं है। और दूसरी पॉइंट वाली बात जो आपसे पूछा जाता है कि इसका अनुपात क्या होता है लंबाई चौड़ाई का तिरंगे का अपने, तो 2:3 का होता है। चलिए आगे देखते हैं कि ध्वज के मध्य में पहिए का जो प्रारूप सारनाथ में अशोक जी के स्तंभ से बने चक्र से लिया गया है, तो वो जो है क्या भैया ध्वज के मध्य में स्थित है। और धर्म चक्र में 24 तीलियाँ होती हैं। ये सभी के आपके लिए बहुत ज़रूरी है, जानना ज़रूरी है। यानी कि जो चक्र होता है तिरंगे में, उस चक्र में 24 तीलियाँ होती हैं, चक्र 24, चक्र 24। चलिए आगे देखते हैं, राष्ट्रीय ध्वज का प्रदर्शन ध्वज संहिता 2002 द्वारा नियंत्रित है जो 26 जनवरी 2002 को लागू हुआ था। चलिए आगे देखते हैं, भारत का जो ध्वज है संहिता 2002 के प्रावधानों के अनुसार और नाम अनुसूचित प्रयोग निवारण के अनुसार अधिनियम 1950 तथा राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण अधिनियम 1971 और इस विषय में बने जो भी अन्य कानून को प्रदान की गई हद को छोड़कर आम जनता, निजी संगठन, शैक्षिक संस्थानों आदि के सदस्यों द्वारा राष्ट्रीय ध्वज के प्रदर्शन पर कोई प्रतिबंध नहीं था। यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो बाउंडेशन थे सब फ्री कर दिए गए इसी दिन। चलिए आगे देखते हैं, अन्य राष्ट्रीय प्रतीक भी जान लेते हैं भारत के कौन कौन से हैं।
जैसे राष्ट्रीय पक्षी आपका मोर है, ठीक है, पायोक्रिस्तूत है। और आपका राष्ट्रीय फल आम है, मैंगीफेरा इंडिका इसका वैज्ञानिक नाम है। एक साथ दो काम हो जा रहा है कि आपको मयूर को क्या है भैया राष्ट्रीय नाम पायोक्रिस्तातूस, ठीक है, ये आपका इसका नाम है। और आम का नाम तो मैंगीफेरा इंडिका सबको पता होगा, आम अपना राष्ट्रीय फल है। राष्ट्रीय फूल आपका कमल है जिसे नीलम्बो न्यूसीपेरा कहा जाता है, ठीक है, इसका राष्ट्रीय नाम है। और आपका राष्ट्रीय पेड़ बरगद है जिसे फाइकस बेंगालोसिस कहा जाता है। और आपका राष्ट्रीय पशु बाघ है जिसे पैंथेरा टाइग्रिस कहा जाता है। ये सभी राष्ट्रीय नाम है। राष्ट्रीय नाम मतलब इस नाम से पूरे अंतर्राष्ट्रीय में आप कहीं भी कहेंगे तो इस नाम से लोग जान जाएंगे आप कहना क्या चाहते हैं। राष्ट्रीय जलीय तीव्र मीठे पानी का जो डॉल्फिन है ये है, इसको प्लेटनिस्टा गेंगोटिका कहते हैं। और राष्ट्रीय नदी आपकी गंगा है, आपको पता ही होगा। तो बस ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट थे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।